नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज का दिन देश के अन्नदाता के नाम है। आज का दिन गुरु पर्व का दिन देश के महिला किसानों और पुरुष किसानों के नाम है, जिन्हें किसान भाई और किसान बहन के तौर पर पिछले एक सालों में देश और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत मान्यता मिली, जिन्होंने बहुत मेहनत से गर्मी, सर्दी, बारिश और तमाम दुश्वारियों को झेलते हुए सच का मार्ग छोड़ा नहीं। आज अंततः उन्होंने मजबूर किया मोदी सरकार को कि वह तीन कृषि कानून को वापस ले। सार्वजनिक तौर पर देश को संबोधित करते हुए अपने पक्ष में ही सही जो भी माहौल बनाने की कोशिश की, लेकिन यह मानना पड़ा उन्हें कि यह तीन कृषि कानून देश के हित में नहीं है, मजबूरी में ही सही उन्हें वापस लेने पर मजबूर देश के किसानों ने, आंदोलनकारी जनता ने और लोकतंत्र में विश्वास रखने वाली बहुसंख्य आबादी ने तैयार किया। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। आज जब देश भर में और यूं कहिए कि दुनिया भर में जो लोग किसानों के पक्ष में खड़े थे, वे इस बात पर खुश हैं, जश्न मना रहे हैं कि किसानों की जीत हुई, देश के अन्नदाता की जीत हुई। मजबूरी में ही सही, चाहे वो मजबूरी चुनाव की रही हो, चाहे वह मजबूरी जिस तरह की खबरें उत्तर प्रदेश और पंजाब से प्रधानमंत्री Narendra modi के पास, उनकी सरकार के पास, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पास पहुंच रही थी कि जमीन बहुत तेजी से खिसक रही है, जिसकी मजबूर में उन्हें तीन कृषि कानूनों को वापस लेना पड़ा। और वापस लेते समय भी जिस तरह का दाव प्रधानमंत्री Narendra modi ने चला, सच की आड़ में आपके सामने और हमारे सामने जिस तरह का झूठ परोसा, उस पर बात करते हुए हम जाएंगे ग्राउंड पर कि लोग कैसे देख रहे हैं, कैसे सोच रहे हैं। और इस जीत ने भारतीय लोकतंत्र को, लोकतंत्र में दोबारा उसके तमाम लोगों का विश्वास अर्जित किया है। सबसे पहले दो तीन चीजें ठोस ठोस, ये जो तीन कृषि कानून हैं इन्हें याद रखना बहुत जरूरी है। पहली बार भारतीय राजनीति में जो ये कृषि कानून लाए, इसने सिर्फ सरकार ही नहीं, देश में जो कॉरपोरेट लूट चल रही है उसके खिलाफ बहुत बड़े पैमाने पर जनमानस को तैयार किया। यह कृषि कानून कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण अधिनियम, the Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act, दूसरा कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार अधिनियम, द फार्मर्स एम्पावरमेंट वाला जो कानून है, इन तीन कृषि कानूनों जिनके पक्ष में आज प्रधानमंत्री Narendra modi ने, आप देखिए क्या कहा कि वह बहुत ही पवित्र बात थी, पूर्ण रूप से शुद्ध बात थी। उस भावना के साथ देश के गरीब किसानों का भला करने के लिए, छोटे किसानों का भला करने के लिए प्रधानमंत्री Narendra modi ने आज देश के नाम संबोधन में यह दावा किया कि इन तीन कृषि कानूनों को लाया गया। क्या मजे की बात है प्रधानमंत्री Narendra modi जी कि आप देश को यह बताना चाह रहे हैं कि आप ये जो तीन कृषि कानून लाए वह खेती, किसानी और छोटे किसान के लिए बहुत फायदेमंद था और देश का किसान तर्क एक-एक करके आपको देता रहा कि किस तरह से ये जो तीनों कृषि कानून आप लाए हैं, यह सिर्फ अंबानी और अडानी ही नहीं जो आपके बहुत प्रिय उद्योगपति हैं, बाकी देश में जो कॉरपोरेट लूट चल रही है उसको खुली छूट देने वाले कानून हैं। शायद यही वजह थी कि जब तक वार्ता चली, जनवरी 2021 तक जब तक वार्ता चली आपकी किसानों के साथ, किसान बिंदु दर बिंदु आपको समझाते रहे कि इससे देश की खेती और किसानी का फायदा नहीं होगा। लेकिन देखिए मजे की बात कि आज जब आप देश के लोगों को संबोधित कर रहे थे तब भी आपने झूठ का दामन नहीं छोड़ा। आपने सरेआम यह बताने की कोशिश की कि कुछ लोग हैं, छोटे से लोग हैं, कोटि-कोटि किसान तो इसके साथ थे। जितना अकूत बहुमत आपको है मोदी जी, उसमें अगर छोटी संख्या में किसान होते तो क्या आप देश के अन्नदाता के सामने यूँ घुटने टेकते? और माफी जब आप मांगते हैं, बहुत से लोग, बहुत सा मीडिया लगातार दिखा रहा है कि जब प्रधानमंत्री खुद कृषि कानून को रिपील कर रहे हैं तब किसान जल्दी जल्दी वापस क्यों नहीं जा रहे? वे भूल जाते हैं कि एक साल से अपने घर को छोड़कर जो भारतीय नागरिक, जो भारतीय नागरिक बैठा है गर्मी को झेलते हुए, बरसात को झेलते हुए, जहां पर उसके पास कोई सुख सुविधा नहीं है, अपनी खेती बाड़ी को छोड़कर वह बस यूँ ही चला जाए। आपने एक संबोधन किया, उसके बाद वह उठ के चला जाए। आप तो देश की संसद को कुछ मानते नहीं हैं। आपने संबोधन में अपने कहा कि संसद होने वाली है, हम उसमें चर्चा करेंगे। लेकिन यहां हम आपको बताना चाहते हैं कि देश का किसान आज भी सुनना चाहता है कि देश की संसद में आप क्या कहते हैं, आप एमएसपी पर क्या कहते हैं। आइए सुनते हैं दर्शन पाल जी को, जो कि बहुत अहम नेता हैं पंजाब के, जिन्होंने पंजाब से पूरे के पूरे आंदोलन को एक अलग ढंग से धार दी। देखते हैं वह किस तरह से देख रहे हैं आज प्रधानमंत्री की इस घोषणा को। दर्शन पाल जी, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, आज आ, किसानों की जीत हुई है। एक साल से करीब जो आपका आंदोलन चल रहा था, उसके बाद आज प्रधानमंत्री Narendra modi ने देश के सामने माफी मांगते हुए तीनों कृषि कानून को रद्द करने की बात कही है। आप इस घटनाक्रम को कैसे देखते हैं?
देखिए, <clears throat> इसको मैं पहली बात तो ये हमारे किसान आंदोलन एक लंबा आंदोलन, शांतमयी आंदोलन, जिसमें हमने 700 से ज़्यादा, 700 के करीब किसान, बल्कि 700 से ज़्यादा ही होंगे क्योंकि पंजाब में जब आंदोलन चला था तब भी हमारे बहुत सारे जो साथी शहीद हुए थे। सो इतने शहादत और एक जबर जुल्म, अ, लखीमपुर खीरी जैसा, जिसमें गाड़ियों के तले लोग रौंद दिए गए, ये पूरा सहते हुए किसान आंदोलन ने एक लंबा, एक पगडंडी ही नहीं, रास्ता, रास्ता बनाया है। और जिस रास्ते पे चलते हुए चलते हुए इसने प्रधानमंत्री को मजबूर किया, देश की सेंट्रल गवर्नमेंट को मजबूर किया कि जो इशू वो हम लेके आए थे, तीन कानून रद्द करने वाला, और साथ ही एमएसपी का इशू भी है अभी, वो तीन कानून को रद्द करने वाला जो इशू हम लेके, उसको सरकार को वापस लेना पड़ा और रिपील करने का ऐलान करना पड़ा सरकार को कि वो असेंबली आने वाले पार्लियामेंट सेशन में इसको रिपील करेंगे। तो
दर्शन पाल जी, एक बहुत सीधा सवाल, आ, पाँच राज्यों में चुनाव हैं जिसमें उत्तर प्रदेश और पंजाब शामिल है। क्या आपको लगता है कि जो इंटरनल असेसमेंट हो रहा था, आंतरिक आकलन भाजपा का था, आरएसएस का था, जिसके हिसाब से बताया जा रहा था कि भाजपा को काफी नुकसान हो रहा है, क्या उसका दबाव है? क्या इससे भाजपा को पाँचों राज्यों में जो चुनाव है उसमें फायदा होगा?
नहीं, देखिए, मैं फिर ये कहना चाहता हूँ, तीसरा एस्पेक्ट आपने बोल दिया है कि इस आंदोलन के जरिए पूरे देश में जो बीजेपी की छवि है वो छवि गिर रही थी, और आरएसएस बीजेपी ने जो शायद यूपी में भी सर्वेक्षण कराया होगा, अ, अ, जो भी उन्होंने एनालिसिस कराया होगा, उसको उन्हें लगा है जो अखबारों या मैगजीनों में आ रहा है कि उनको काफी नुकसान हो रहा है। किसानों की इस इकोनॉमी में, समाज में कैसी जगह है, अगर ये लगातार रिजेंटमेंट में रहेंगे तो समाज ही रिजेंटमेंट में चला जाएगा। किसान संगठन छोटे हों बड़े हों, वो हर एरिया इस देश के हर जगह में है। जैसे मान लीजिए बल्कि जो, अ, बड़ी ट्रेड यूनियन वर्कर्स हैं वो थोड़े गैदर्ड है, एक कुछ जगह पर हैं। किसान संगठन, किसान पूरे देश में फैले हुए हैं, उनका प्रतिरोध जो है हर पूरे समाज को इफेक्ट करता है और उसने किया है। इसी के चलते हुए एक वातावरण बना है कि बीजेपी के एमएलए एमपीओ को कोई फंक्शन करने के लिए भी ना घुसने देना, लोगों का अपने आप विरोध करने के लिए काले झंडे लेके आ जाना। और अब यूपी में भी ये मुद्दा शुरू हो रहा है और इससे आने वाले दिनों में मैं ये कहता हूं कि ये जो एक उन्होंने आंकलन ये किया है ऐसे, ये बिल्कुल सही है। और ये और
एक आखिरी, एक आखिरी सवाल, एक आखिरी सवाल, आगे का रास्ता किसान आंदोलन का क्या?
हमारी बैठक में हम ये देखे हैं कि ये जो पूरी पॉलिसी लाने जा रहे हैं वो पूरी पॉलिसी में देश को बेचने वाली है, रेलवे को बेचना, पूरे पब्लिक सेक्टर को बेच डालना, ऐसे हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को कारपोरेट के हवाले करने जा रहे थे। हमने उसमें एक लड़ाई लड़के एक चीज को लोगों को अगर ऐसा एहसास हो जाता है कि ये इस लड़ाई में पूरे जनता की लड़ाई है, तो उसमें मोदी सरकार या बीजेपी एनडीए का ये जो रोल है, ये लड़ाई उसके खिलाफ भी है, इनकी तानाशाही के खिलाफ भी है, इनकी ऑटोक्रेसी के खिलाफ भी है, इनकी मोर एंड मोर सेंट्रलाइजेशन के खिलाफ भी है। तो ये लड़ाई अगर हमारी उस नजरिए से, तो केवल तीन कानून खत्म होने के बाद किसान संगठनों की लड़ाई एमएसपी को लेकर आगे बढ़ेगी और एमएसपी के साथ साथ किसानों के आगे पूर्ण कर्जा से मुक्ति हो वो साथ आएंगे। और इसके साथ किसानों का आंदोलन जो है, ये इनकी जो इनका जो ये पूरा पूंजीपतियों और साम्राज्यवादियों के साथ जो समझौता करके देश को गिरवी रखने जा रहे हैं, उसके खिलाफ लड़ाई के रूप में के तौर पर ये लड़ाई जारी रहेगी, ये खत्म नहीं होगी।
ये तमाम जो बलिदान गया, तमाम लोग जो शहीद हुए हैं, उन्हीं की बदौलत आज आपको देश के सामने आकर यह सब कुछ हमारे सामने कहना पड़ा। आइए आपको ले चलते हैं हम उन सीमाओं पर, देश की सीमाओं पर नहीं, दिल्ली की उन सीमाओं पर जहां पर किसान बैठे हैं। गाजीपुर बॉर्डर, जहां पर पूरा का पूरा जो आंदोलन है उसने जिस तरह से उत्तर प्रदेश में पूरा दबाव बनाया, इसकी मिसाल हमने आपने देखी है। जिस तरह से महापंचायतों का दौर चला, उसका दौर हमने देखा है। यहाँ पर हमने बात की उन किसानों से जो आज भी बैठे हुए हैं, उनके समर्थन में उतरे तमाम लोगों से जो वहाँ पर बैठे हुए हैं। गाजीपुर बॉर्डर, टीकरी, सिंघू और इस तरह के अनगिनत जगहों पे जो धरने चल रहे हैं पिछले 25-26 नवंबर से, उन्होंने आज एक ऐतिहासिक जीत हासिल की है। आज प्रधानमंत्री Narendra modi को बाध्य होकर गुरु पर्व के दिन यह घोषणा करनी पड़ी कि वह तीनों कृषि कानूनों को रद्द कर रहे हैं। इसे किसान और एक बड़ा तबका जो किसान के साथ खड़ा हुआ है वह अपनी जीत के तौर पे देख रहा है और मान के चल रहा है कि सात सालों में पहली बार अगर किसी ने मोदी सरकार को घुटने टिकने पर मजबूर किया है तो वह देश का अन्नदाता है। और बहुत ही समझदारी से किसान संगठनों ने यह मांग रखी है कि जब तक संसद में इस पर चर्चा नहीं होती, इसे वापस नहीं लिया जाता, किसानों के साथ माफी नहीं मांगी जाती, एमएसपी और बाकी कानूनों पर चर्चा नहीं होती, तब तक किसान अपनी जगह पर डटे रहेंगे, खड़े रहेंगे। आ, क्या लगता है आज जो अनाउंसमेंट किया है मोदी जी ने?
आज अनाउंसमेंट तो बहुत अच्छा लगा, पर थोड़ा बहुत नाराजगी भी बहुत है, इतना लंबा टाइम उन्होंने खींचा है, पर उन्होंने इतना हमारे घर बच्चे खत्म हो गए, बहुत कुछ हो गया, बच्चे रोड पे, गर्मी भी वहीं, सर्दी भी वहीं, सारा कुछ यहीं उनका निकल गया है। एक एक बच्चा हमारे से तो देखा नहीं, उन्होंने इतनी जनता को देखा, उन्होंने एक बार भी नहीं कहा कि कभी धूप है जब हमारे बच्चे से, उनके सब बच्चे हैं, वो राजा थे, उनके सब बच्चे हैं, हम उनके पब्लिक थे, उन्होंने अपनी पब्लिक को तंग कर दिया बस। वह राजे का ये हक नहीं होता अभी अपनी पब्लिक।
चुनाव में भाजपा को फायदा होगा इससे?
ना, कोई नहीं लगने लग रहा, वो चांस इतना हो नहीं सकता हैगा। बाकी देखो अभी क्या करता।
कारण?
कारण यही कारण है, कारण तो सबके सामने ही है।
अभी तक इनको ये भरोसा था कि हम अपने बल पे, अपने जो मीडिया है इनका गोदी मीडिया, इसके भरोसे से वो उनका भरोसा बना हुआ था कि हम जीत जाएंगे और अगली सरकार भी हमारी होगी। लेकिन जो रुझान अभी तक आए हैं,
तो यानी यानी चुनाव चुनाव एक प्रमुख मुद्दा है।
एक बड़ा कारण चुनाव है।
और दूसरा किसानों का जो संघर्ष है वो बड़ी चीज़ है कि जितना लंबे समय से अब साल भर होने को आ गया है और संघ किसान जितनी मजबूती के साथ लड़ा है और तमाम सरकार के जो पेतरे हैं, जो उन्होंने तमाम कभी खालिस्तानी कहकर, कभी पाकिस्तानी कहकर या तमाम तरीके का जो आक्षेप लगाया या आरोप लगाया, वो खुद आज जब मंच से कह रहे हैं कि किसान है और हम इनसे माफ़ी मांगते हैं, तो ये किसान आंदोलन की जीत है।
हम बात करेंगे टीकरी में पावेल से। पावेल जो आ, किसान आंदोलन के साथ पिछले एक साल से आ, बने हुए हैं, युवा पत्रकार हैं, कार्यकर्ता हैं, वह क्या हमें बताना चाहते हैं टीकरी से?
जो बीजेपी गवर्नमेंट है, जो मोदी गवर्नमेंट है, उसकी जो कारपोरेट्स के लिए कमिटमेंट है, जो इम्पीरियलिस्टों के लिए कमिटमेंट है, जो खेती सेक्टर में जो बड़ी पूंजी है उसकी इन्वेस्टमेंट की जो उनकी कमिटमेंट है, उससे वो पीछे नहीं हटे। इसलिए ये देखना बाकी होगा कि वो लाज को रिपील करते समय किस तरह की वर्डिंग यूज़ करते हैं, जो उन्होंने पहले वाले लाज के भी के सबसे आगे सबसे पहले जो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस होती है उसमें जो उन्होंने डाला था, जो बोला था, उसको वो कैसे वापस लेते हैं, इसे इन्हें टोटली रीपील करते हैं, जहाँ अपना वो जो उनकी कमिटमेंट है उन पॉलिसीज़ के प्रति उसको किसी और डोर से लाने की कोशिश करते हैं। इसलिए मेरा ये मानना है कि इस समय यहाँ एक तरफ जश्न भी मनाने मना रहे हैं किसान, मनाने भी चाहिए, इतने बड़े सेक्रीफाइस के बाद इस तरह की गवर्नमेंट को उन्होंने घुटनों पे किया है, जश्न के भी हक बनता है, जश्न का समा भी है, पर उसी के साथ उतनी ही ज़्यादा अवेयर रहने का, उतनी ही ज़्यादा चौकसी का समा भी है, क्योंकि ये गवर्नमेंट इसको रिपील करते समय किस तरह का एक तरह वो कैसे स्टेप्स लेगी, किस तरह रिपील करेगी, इस बात के लिए अवेयर रहने की ज़रूरत है।
हमने बात की नवकिरण कौर से, जो टीकरी से चलाती हैं ट्रॉली टाइम्स। बहुत ही अहम पहलकदमी नौजवान किसानों के पक्ष में उतरे लोगों ने की, जिसमें ट्रॉली टाइम्स हमारे सामने आया, किसानों की जबान में किसानों का अखबार।
आज सुबह हमने सुना कि हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री Narendra modi ने अनाउंस किया है कि वो आने वाले पार्लियामेंट सेशन में तीनों कृषि कानून वापस लेंगे। तो एक तरफ से एकदम हम इस फैसले का स्वागत करते हैं, क्योंकि ये हमारी जीत से हासिल किया गया एक कह लो फैसला है। जिस तरीके से गोदी मीडिया इसको पोर्ट्रे करने में लगा हुआ है कि देखिए मोदी जी ने गुरपुरब के दिन पे किसानों को गिफ्ट दिया है, तो उसमें हम कहना चाहते हैं कि ये कोई गिफ्ट विफ्ट नहीं है। शब्दों को घुमाने की कोशिश मत करिए, अपना जो धार्मिक खेल है, धार्मिक एजेंडा है, वो खेलने की कोशिश ना करें। ये किसानों की स्ट्रगल की जीत है, क्योंकि ये नहीं भूल सकते आप कि लगभग 700 के 700 किसान जो है वो अपनी तक, अभी तक अपनी जानें गंवा चुके हैं, वो इस मोर्चे में शहीद हो चुके हैं। तो इसलिए ये हमारी खून पसीने से लड़ी गई स्ट्रगल की जीत है। और दूसरी तरफ ये कि ये जीत अभी भी अधूरी है, क्योंकि उन्होंने मोदी जी ने ये सिर्फ अभी अनाउंस किया है। पहली बात ये इसको ऑफिशियली अभी पार्लियामेंट सेशन में पास नहीं किया गया है, तो जब तक वो नहीं हो जाता हम वापस नहीं जाएंगे। क्योंकि ये बात सच है कि इस देश की जनता जो है वो अपनी सरकार के ऊपर, अपने PM के ऊपर भरोसा खो बैठी है, क्योंकि वो सरकार के अपने कामों की वजह से ही हुआ है। और दूसरी बात ये है कि जो किसान आंदोलन चल रहा था उसकी अहम मांगों में एक एमएसपी का मुद्दा भी था, एमएसपी लागू करने का, और दूसरा था जो बिजली अधिनियम आया था उसको वापस लेने का, जिस पे अभी तक मोदी जी ने, इस सरकार ने कोई बात नहीं की है। तो इसलिए ये आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक ये सभी मांगे मान नहीं ली जाती। और ये भी सच है कि ये इस आंदोलन ने इस पूरे देश को, दुनिया को ये दिखा दिया है कि लोगों की लड़ाइयाँ कैसे लड़ी जाती हैं और कैसे शांतमयी तरीके से अपने हक की लड़ाई जीती जाती है। और ऐसे ही आगे भी हम ये आंदोलन जारी रखेंगे और जब तक हम एमएसपी लागू नहीं करवा लेते और बिजली अधिनियम वापस नहीं करवा लेते, हम वापस नहीं जाएँगे।
आइए सुनते हैं नवशरण कौर को, जो अर्थशास्त्री हैं और लंबे समय से किसान आंदोलन, महिला किसानों के बारे में बात करती रही हैं।
किसानों ने जो एक साल से इतना बढ़िया इनक्रेडिबल बैटल जो लड़ी है, ये उसी की ही जीत की एक निशानी है कि आज मोदी जी को ये कहना पड़ा राष्ट्रीय टेलीविज़न पर आके कि मैं माफ़ी माँगता हूँ। ये कोई छोटी बात नहीं है। माफ़ी तो शायद बहुत चीज़ों के लिए माननी बाकी है, पर ये एक शुरुआत हुई और आज हुई, किसानों की लड़ाई की वजह से हुई और इस बात के लिए हम किसानों को बहुत बहुत बधाई देना चाहते हैं, उन्हें सलाम कहना चाहते हैं।
जी, एक और चीज़ कि अभी आ, सारे तरफ माहौल बनाया जा रहा है कि किसान अपना आंदोलन वापस ले लें क्योंकि मांगे मान ली गई हैं, तो आगे का रास्ता क्या आपको लगता है?
अब ये तो संयुक्त किसान मोर्चा ही तय करेगा कि आगे का क्या रास्ता है, पर आज उन्होंने शुरू में ही जो बयान दिए उसमें कहा गया है कि वापस जाने की हमें कोई जल्दी नहीं है, ना हम थके हैं ना हम हारे हैं, और जब तक कानून पार्लियामेंट में जहां वो लाए गए थे वहीं से वापस नहीं होते, उन्होंने ऐसा कहा है कि वो वापस नहीं जाएंगे और मुझे लगता है कि ये बहुत सही उनकी राय है।
हमने बात की गाजीपुर बॉर्डर में सुभाषिनी अली और पूरी की पूरी टीम से, जो किसानों के पक्ष में आई हुई थी और बता रही थी कि यह पूरा का पूरा आंदोलन किस तरह से इस सफलता के मुकाम तक पहुंचा है।
चुनाव हारने का डर और किसान आंदोलन का प्रभाव, ये दोनों एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं और दोनों ने मजबूर किया है आज Narendra modi को पीछे हटने के लिए, एक तरह से आत्मसमर्पण करने के लिए। लेकिन उन्होंने जो भाषा बड़ी कंजूसी का इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा कि हम समझा नहीं पाए थोड़े से किसानों को, लेकिन असली चीज़ ये है कि किसानों ने बहुत सही और उचित जवाब दिया कि आप पहले कानून रद्द करो, आप एमएसपी का कानून बनाओ, बिजली का बिल वापस करो और जो हत्याएं हुई हैं लखीमपुर खीरी में उसमें न्याय दो, उसके बाद ही हम अपना मतलब फैसला करेंगे।
महिलाएं बड़े पैमाने पे भागीदारी करी है, क्योंकि वो जानती है कि अगर ज़मीन जाएगी तो बच्चे भूखे मरेंगे, ये वो जानती है, इसलिए कतई ज़मीन छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और मोदी साहब ने तो अभी तो ले लिया कानून, शब्द से ले लिया है, एक्चुअली पार्लियामेंट में पीछे ले एमएससी एमएसपी का कानून बनाए, इलेक्ट्रिसिटी बिल के बारे में कुछ नहीं कहा है। तो ये आज संघर्ष हर एक भारतीय नागरिक की जीत है, क्योंकि ये किसान संघर्ष सिर्फ किसान संघर्ष रहा ही नहीं था, ये तो पूरे देश बेचने की जो साजिश मोदी की चल रही है उसके खिलाफ संघर्ष बन गया था, कॉरपोरेट के खिलाफ संघर्ष बन गया था। तो ये हर एक भारतीय नागरिक के जीत है।
और यह भी सुनते हैं कि किस तरह से जो आम किसान हैं वह देख रहे हैं, खुशी के साथ-साथ उन्हें चिंता भी है और सबकी निगाह इस ओर है कि किसान आंदोलन आगे क्या रुख अख्तियार करेगा। कम से कम एक बात बहुत साफ है आज की तारीख में कि एक तरफ जो बड़ा मीडिया है, कॉरपोरेट मीडिया है, वह इसे प्रधानमंत्री Narendra modi का मास्टर स्ट्रोक बता रहा है, लेकिन जो आज का किसान है, जो संघर्ष में उतरा किसान है, वह इसे अपनी जीत बता रहा है और उसके इस दावे में बहुत दम है, क्योंकि पूरी देश ने ही नहीं पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से किसान तमाम दबावों के बावजूद एक इंच भी पीछे नहीं हटे। जो आंदोलन देश की सरहद में, देश की राजधानी की सरहद से शुरू हुआ, वह किस तरह से पूरे देश में फैला। और यहाँ ये जो किसान बोलते हैं गाजीपुर बॉर्डर में, उनकी बात में बहुत दम है। इनकी बात से ही मैं आज इस कार्यक्रम का समापन करूंगी। सुनिए किस तरह से वो मोदी को चुनौती देते हैं कि दांव खेलना सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra modi को ही नहीं आता, दांव किसान भी खेलता है।
ऐसा नहीं, ईंट में ईंट मार के हटना है यहाँ से। सवाल इसका है अब, उसका हमारा। या तो नाक कान लेवेंगे उसके <laughs> या अपने देवेंगे, ऐसे नहीं जाने की।
और शायद यह बात सौ फीसदी सच है कि प्रधानमंत्री Narendra modi को, और सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra modi को ही नहीं, जब वो मुख्यमंत्री थे तब से लेकर अभी तक का जो पूरा का पूरा उनका राजनीतिक, आ, काल है, उसमें शायद पहली बार किसी आंदोलन ने इतनी बड़ी सीख दी है। पहली बार किसी आंदोलन की वजह से उन्हें देश के सामने आकर किसी भी कारण से माफी शब्द का इस्तेमाल करना पड़ा। शुक्रिया।